लोकसभा चुनाव को लेकर हर दल अपनी पूरी ताकत झोंक रहा है। यहां तक कि सत्ता पक्ष और विपक्ष ने मुकाबला करने के लिए गठबंधन को नया रूप भी दे दिया है। खासकर विपक्ष ने इंडिया नाम का गठबंधन बनाकर एकजुटता दिखाई और विपक्ष की यही ताकत लोकसभा से लेकर Rajya sabha में Delhi सेवा बिल के दौरान भी दिखाई दी गई। तो कैसे हार कर भी जीत गया है विपक्ष, देखिए ये रिपोर्ट। Delhi सेवा बिल को लेकर लंबे वक्त से दंगल छिड़ा हुआ है। जब से मोदी सरकार इसे लेकर आई है तब से इस पर बवाल मचा है। हालांकि केंद्र सरकार इसे लोकसभा से लेकर Rajya sabha में पास करवाने में सफल हो गई है और सदन में विपक्ष की हार हो गई। बावजूद इस हार के विपक्ष एकजुटता दिखाने में सफल हो गया। दरअसल Rajya sabha में विधेयक के समर्थन में 131 सदस्यों के वोट पड़े, जबकि विरोध में 102 सदस्यों ने वोट दिया। विपक्षी गठबंधन ने बिल का कड़ा विरोध किया। सदन में इंडिया गठबंधन एकजुट रहने और संसद में अपनी उपस्थिति दर्ज कराने में कामयाब रहा और खासकर ये एकता लोकसभा में दिखाई दी, जहां आम आदमी पार्टी के पास महज एक सांसद है। इसके बावजूद कांग्रेस, टीएमसी, डीएमके, एनसीपी, शिवसेना, उद्धव गुट, सपा, जेडीयू और गठबंधन के अन्य दूसरे दल भी साथ खड़े रहे। विपक्षी गठबंधन इंडिया की तरफ से कोई भी क्रॉस वोटिंग नहीं हुई है। इंडिया गठबंधन के नजरिए से ये विश्वास बनाने का मौका था, जिसे मजबूती के साथ निभाया गया। इतना ही नहीं, इंडिया से दूरी बनाकर चलने वाले केसीआर की पार्टी बीआरएस के सदस्यों ने भी बिल के विरोध में वोटिंग किया। इस तरह विपक्षी गठबंधन ने संसद में Delhi सेवा बिल पर अपना ट्रेलर दिखा दिया और अब इंडिया की एकजुटता की अग्नि परीक्षा अविश्वास प्रस्ताव पर होगी। अब देखना है कि विपक्षी गठबंधन इंडिया ऐसे ही एकजुट रहेगा या फिर अलग होगा। db live ki report.